मित्रों, आज हम आपके लिए बड़ा ही पॉवरफुल और महाशक्तिशाली टोटका लेकर आए हैं, जो कि बहुत कम लोगों को पता है। मतलब बहुत कम लोग इस टोटके के बारे में जानते हैं। क्या आप किसी से प्रेम करते हैं और उससे शादी करना चाहते हैं, या आपकी पत्नी या प्रेमिका या कोई अन्य आपसे रूठकर कहीं आपसे दूर चला गया है या चली गई है? तो मित्रों, आज हमारे द्वारा बताए गए इस टोटके से आप किसी भी स्त्री पुरुष, गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड का आसानी से वशीकरण कर सकते हैं और उसे अपने करीब ला सकते हैं। यह बहुत ही चमत्कारी और महाशक्तिशाली टोटका है। आप सोच रहे होंगे भला नाखून से क्या वशीकरण होता होगा, तो मैं आपको बता दूं यह सच में काम करता है। हम जो भी टोटका आपको बताते हैं, आप तक लेकर आते हैं, उसे हम पहले खुद से प्रैक्टिकल करके देखते हैं, तभी आपको बताते हैं। और यह भी हमने खुद से प्रैक्टिकल किया है और हमें इसके अचूक परिणाम देखने को मिले हैं। आप भी इसे ज़रूर करके देखें, आपका भी इसमें अवश्य सफलता मिलेगी, आपका भी काम इसमें 100% होगा। चलिए अब मैं आपको इसकी विधि बताता हूँ कि किस प्रकार से इसको करना है। इसको करने के लिए आपको कुछ सामग्री की आवश्यकता होगी। इसको करने के लिए आपको सबसे पहले अपने हाथ और पैर के थोड़ी सी मात्रा में थोड़े-थोड़े नाखून आपको काट लेने हैं और थोड़ी सी शमशान की राख आपको ताज़ी राख इसमें लेनी है और एक मिट्टी का बर्तन और थोड़ा सा देसी कपूर, थोड़ी सी मात्रा में देसी कपूर और दो लौंग। इसमें आपको दो लौंग की आवश्यकता होगी। लौंग का हम हर वीडियो में आपको बताते हैं कि लौंग इसमें आपको फूल वाली और साबुत ही लेनी है इस तरह की, और एक प्लेन पेपर की आवश्यकता होगी। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ इसको किस प्रकार से आपको इसको करना है। आपको सबसे पहले थोड़ा सा शमशान की राख इसमें मिट्टी के बर्तन में थोड़ी सी मात्रा में शमशान की राख रख लेनी है। अब आपको इसके ऊपर थोड़ा सा देसी कपूर आपको रख लेना है और दो लौंग आपको इसमें रख लेनी है। अब आपने जो अपने हाथ और पैर के नाखून काटे थे उन नाखूनों को इसमें रख लेना है इस प्रकार से। अब आपको माचिस की सहायता से सावधानी पूर्वक इन सभी को इस प्रकार से जला देना है।
जलने के बाद अब बची हुई राख को एक प्लेन पेपर पर आपको रख लेना है इस प्रकार से, और थोड़ी सी मात्रा में लाल कुमकुम या लाल सिंदूर इसमें इस प्रकार से मिला लेना है। और एक मंत्र हम आपको बता रहे हैं, उस मंत्र का आपको 108 बार उच्चारण करना है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। मंत्र है ओम ह्रीम क्लीम श्रीम अमुक में वश्यम करु करु स्वाहा, दुहाई भैरवनाथ की। अमुक के स्थान पर आपको उस स्त्री या पुरुष का नाम का उच्चारण करना है और 108 बार इसको मिक्स करते हुए इस मंत्र को बोलना है। और 108 बार मंत्र बोलने के बाद यह राख सिद्ध हो जाएगी। अब इस राख को आपको उस स्त्री या पुरुष के घर के सामने आपको डाल देना है और जब भी वह इस राख के ऊपर से गुजरेगा या गुजरेगी, उस स्त्री या पुरुष पर बड़ा ही भयंकर वशीकरण होगा और वह एक पल भी आपके बिना रह नहीं पाएगी और तुरंत आपसे मिलने के लिए बेचैन हो जाएगी। यह बड़ा ही पॉवरफुल और आजमाया हुआ टोटका है। आप इसे ज़रूर से ज़रूर करके देखें और कमेंट में हमें लिखकर ज़रूर बताएं।